महाराष्ट्र में मिसर की आपको बहुत सारी वराइटीज मिलेंगी लेकिन कोलापुरी मिसर का अंदाज कुछ हटके हैं तो आज हम कोलापुरी मिसर कैसे बनानी है वही देखेंगे तो चलिए फिर सबसे पहले हमें कोलापुरी मिसर का मसाला बनाना है उसके लिए मसालों को ड्राय रोस करना है तो शुरुवात करते हैं एक चोथाई कप सुखे नारियल से उसमें अब हम दो टेबल स्पून कोरियंडर सीड्स डालते हैं एक टेबल स्पून जीरा एक टेबल स्पून सफेद तिल एक टेबल स्पून पोपी सीड्स डालचीनी के टुकड़े एक बड़ी इलाईची स्टोन फ्लावर दो चक्रफूल छे से साथ लॉंग और छे से साथ काली मिर्च नेक्स्ट एक इंच अद्रक का टुकड़ा और आठ से नौ लसुन की कलिया डालते हैं दो छोटी इलाईची इने भी भून लेते हैं इसे अब हम अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे हमारा ये जो मसाला है ये रोस्ट हो चुका है अब हम इसे पीस लेते हैं अब हम मिसर बनाएंगे उसके लिए हम लेंगे तेल तो तेल यहाँ पर हमें थोड़ा से जादा लेना है तो हमने तीन से चार टेबल स्फून तेल लेना है तेल गरम हो गया है उसमें एक टेबल स्पून राई आड़ करेंगे राइ के अच्छे सिफटने के बाद, नेक्स्ट जाएगा प्यास दो प्यास को बारिक काट की लिया है प्यास को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक भून लेते हैं नेक्स्ट क्रश किया हुआ लसन एड़ करते हैं एक टमाटर ला लेंगे इसे भी हमने पारिक काट के लिया है अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा हराधनिया भी आड़ करेंगे अब इसका ढखकन बन करके प्याज और टमाटर को थोड़ा सा पकने देंगे पांच मिनिट हो चुके हैं देखते हैं हमारा प्याज और टमाटर पका है या नहीं अच्छे से पक गया है और ऑईल भी छोड़ रहा है अब हम इसमें बचे हुए मसाले आड़ करते हैं नेक्स इसमें जाएगा कोलापुरी मिश्र मसाला जो हमने अभी अभी बनाया था मैं इसमें 3-4 टेवल स्पून डालूंगी आपको जितना स्पाइसी चाहिए आप उतना आड़ कर सकते हैं इसमें डालेंगे आधा चमच हल्दी पाउडर, दो चमच लाल मिश पाउडर, मिक्स कर लेते हैं देड़ कप स्प्राउट्स मैंने इसमें डाले हैं और एक टेबल स्कून गरम मसाला डालते हैं नमक डालेंगे स्वाज अनुसार और इसे मिक्स कर लेते हैं इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से इसमें अब हम तीन कप पानी डालेंगे और फिसे मिक्स कर लेते हैं अब इस पर ढखकन लगाकर स्प्राउट्स के पकने तक वेट करेंगे 15 मिनिट हो गए हैं देखते हैं हमारी स्प्राउट्स पके हैं या नहीं उबर तर्री आ गई है और स्प्राउट्स भी अच्छे से पक गए हैं बिल्गल सॉफट हो गए हैं आप देख सकते हैं तो यह हमारी मिश्ब बिल्कुल तयार है गारनीश करेंगे अब मैं बोल सकती हूँ कि जनजनित कोल्हपुरी मिशर तयार आहे आता फर्सान, कांदा, पाव आनी मिशर चला खाविया आनी अशा जनजनित आनी च्छान रेसिपित साथी लाइक, शेर आनी सब्सक्राइब कराईचे तुडेज फूड़ित परियाला तो परें त, बन्यवाँ!